आवारा पशुओ का मुद्दा न तो कोई ये नया मामला है और नहीं केवल ये माउंट आबू का है पूरे देश में आवारा पशुओ के कारण हमेशा ही परेटो को वह इस्थाने लोगों में परेशानी बनी रहती है यूँ तो हमने कई बार सांडव गाय की हमले वीडियो क के माद्यम से दिखाए हैं लेकिन आज का यह दर्श्य विच्रित करने वाला है जब एक बैल रोड पर खड़े व्यक्ति को पीछे से उठाकर हवा में उच्छाल देता है और वह व्यक्ति सर के बल रोड पर गिर जाता है लेकिन गनी मत रही कि उसे गंबिर चौटनी आई वरना उसकी जान भी जा सकती थी प्रशन यह है कि ऐसे वीडियो लगातार सोशल मीडिया व खबरों के माद्यम से सबी के सामने आते रहते हैं लेकिन इस पर कोई कारवाई क्यों नहीं होती हाली में हमने सीरोई की एक गौशाल का दोरा किया था जहां उन्होंने बताया कि ह आम लोग आवारा नंदी गाए बैल सबी को लेते हैं तो फिर जो ऐसे पशू आवारा सड़कों पर गूमते हैं उन्हें ऐसी गौशाला में क्यों नहीं भीया जाता ताकि उनका भी जीवन सही रहे और इस्थानी लोगों परेटों को भी इनसे कोई ख़ज्राना महसूस हो यह एक गंबिर मुद्दा है पूर में जैपूर में एक बड़ी घटना हुई थी इसमें एक विदेशी परेटक की जान तक चली गई थी अति आवशकता है जल से जल शहर के आवरा पशूओं को एक गौसाला में भेजा जाए ताकि परेटकों वो इस्थानियों के बीच ब